हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे channel Discover Study with me Preeti Bora. तो दोस्तों, ये है Political Theory के क्वेश्चन आंसर की सेकंड वीडियो। इस वीडियो को देखने से पहले मैं आपको ये सजेस्ट करूँगी कि आप एक बार इंट्रो वीडियो जरूर देखिए। हालाँकि मैं आपको एक छोटा सा ब्रीफ दे देती हूँ जो भी हमारे नए यूजर्स हैं उनके लिए। देखिए, मैंने Political Theory पे एक playlist बना रखी है जिसमें ऑलमोस्ट सारे कंसेप्ट मैंने डिस्कस कर रखे हैं। उसमें अराउंड 29 वीडियोज हैं और हर एक वीडियो से रिलेटेड मैं क्वेश्चन आंसर कवर करा रही हूँ ताकि आपकी कंसेप्चुअल एंड क्वेश्चन आंसर की सीरीज दोनों पूरी हो जाए। एंड इन क्वेश्चन आंसर के जरिए मैं आपको हर एक क्वेश्चन में कुछ ना कुछ स्ट्रेटेजीज बताऊँगी। मैं आपको ये बताऊँगी कि कैसे क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली आपको सब लोग क्वेश्चन दे सकते हैं। इनफैक्ट आपको क्वेश्चन बैंक हर कहीं से मिल सकता है, लेकिन सिलेक्शन फिर भी सबका नहीं होता। हालाँकि मार्केट में सारे क्वेश्चन अवेलेबल हैं तब भी। तो इसलिए कुछ स्ट्रेटेजीज होती है, हमें खुद प्रिडिक्शन आनी चाहिए कि कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं। हम सिलेक्टिव होकर थोड़ी तैयारी करते हैं और यही तरीका होता है कि राइट strategy और राइट एफर्ट जो आपका एग्जाम क्रैक कराता है। तो दोस्तों, इंट्रो वीडियो में मैंने अपना एक्सपीरियंस भी शेयर किया है कि मैंने कैसे क्लियर किया था, वो भी विद इन 2 वीक, उसमें क्या-क्या स्ट्रेटेजीज होती है। एंड पहले आप इस वीडियो को कंप्लीट कीजिए। आप क्या करना है कि एक एक वीडियो, जो वीडियो से रिलेटेड मैं ये क्वेश्चन आंसर कवर करा रही हूँ, वो वीडियो आप देखिए, ये क्वेश्चन कीजिए। और अगर आप क्वेश्चन पहले कर रहे हैं तो पहले एक बार क्वेश्चन कर लीजिए, उसके बाद आप वो वीडियो देखिए। देखिए वहाँ पे मैंने कौन कौन से पॉइंट्स आपको बताए हैं कि कैसे पढ़ने हैं। और मैं आपको सजेस्ट करना चाहूंगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें, बिकॉज जितनी जल्दी आप ये वीडियोस देख लें, क्वेश्चन आंसर करने का तरीका समझ लें, तो आपका पूरा दिन राइट एफर्ट्स में लगता है, क्योंकि आप जल्दी जल्दी से जल्दी आप वीडियो देख लेते हैं, आपको पता चल जाता है कि ऐसे क्वेश्चन आते हैं और फिर उस पूरे दिन जैसे भी आप पढ़ते हैं तो आप वो स्ट्रेटेजीज यूज करते हैं। तो यही तरीका होता है कि आपके पास कोई strategy आ गई है तो आपके पास पूरा दिन है उसको यूटिलाइज करने का, उसको एनालाइज करने का। एंड जिसको जो भी डाउट्स है वो यहाँ पे कमेंट में पूछे तो ज्यादा बेटर है, मैंने पहले भी बताया है, क्योंकि किसी के अगर एक डाउट होते हैं तो बहुत लोगों के सिमिलर डाउट्स होते हैं, तो उसको यहीं पे सेम सबको आंसर मिल जाएँगे, तो एक दूसरे की हेल्प हो जाएगी। एंड एक ही जगह सारे डाउट्स एंड सारे questions होंगे तो आपको भी बहुत आसानी होगी। तो चलिए दोस्तों, अब स्टार्ट करते हैं। हमारा जो सेकंड वीडियो थी नेचर ऑफ Political Theory, उससे रिलेटेड है ये question answer series. Question number 1, Political theory is history as. Political theory history है क्योंकि चार ऑप्शन दे रखे हैं देखो इसमें। अब मैंने आपको बताया था कि ऑल ऑफ द अबव और नन ऑफ द अबव के चांसेस कब बढ़ जाते हैं और कब उनके चांसेस कम होते हैं कि वो सही हो सकते हैं। देखिए नेगेटिव मार्किंग तो है नहीं, तो इसलिए आप जितने स्ट्रेटेजिकली आंसर मार्क करेंगे उतना आपका फायदा है। अब Political Theory हिस्ट्री क्यों है? फर्स्ट कि वो कस्टमरी ट्रेडिशन पे बेस्ड है, तो ये ऑब्वियसली हमें पता है कि सही होगा क्योंकि कस्टम हिस्टोरिकल होते हैं। दूसरा बेस्ड ऑन बिहेवियर। अब कुछ लोग सोचेंगे कि ये गलत हो सकता है क्योंकि जैसे जैसे मॉडर्न होते जाते हैं, जैसे जैसे चीजें बदलती है वैसे वैसे हमारा बिहेवियर चेंज होता है, लेकिन बिहेवियर को हम बहुत तरीकों से कनेक्ट कर सकते हैं हिस्ट्री से, जैसे कि बिहेवियर बेस्ड है हमारी आइडियोलॉजी पे जो कि हिस्टोरिकली आई है, या फिर हिस्टोरिकल इवेंट्स पे बेस्ड है, या फिर हमारे एक्सपीरियंस पे बेस्ड है, तो सब कुछ हिस्ट्री पे बेस्ड है। तीसरा बेस्ड ऑन वैल्यूज, वैल्यूज में मोराल्स, एथिक्स, ट्रेडिशन, ये सब कहाँ के हैं, ये सब हिस्टोरिकल है। तो इसका आंसर है ऑल ऑफ द अबव। यहाँ पे हमारे ऑल ऑफ द अबव के सही होने के चांसेस बढ़ गए हैं। तो दोस्तों ऐसे क्वेश्चन में कभी भी आए तो ऑल ऑफ द अबव आंख बंद करके लगा दीजिए। Which of the following statement is not said by Immanuel Kant about philosophy. देखिए ये दूसरे टाइप का क्वेश्चन आया। अब इसमें जिसने इमैनुअल कैंट को नहीं पढ़ा उसके लिए ये क्वेश्चन बहुत ही डिफिकल्ट होगा। दैट मीन्स ये कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है एंड कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन में भी वो सब कैटेगरी है इसकी कि कोई थिंकर है उन्होंने क्या क्या पॉपुलर थ्योरीज दे रखी है। तो इसके ऑप्शन है first what can I know, मैं क्या जान सकता हूँ, व्हाट मस्ट आई डू, मैं क्या कर सकता हूँ, what is the reason of my failure, मेरी, मेरे फेल होने का क्या कारण है, और चौथा व्हाट आई होप फॉर, मैं क्या होप कर सकता हूँ, मुझे किस चीज की आशा होनी चाहिए। तो इसमें जो थर्ड स्टेटमेंट है वो कैंट ने फिलोसफी के बारे में नहीं बोली थी। आप जब जाएंगे मेरी वीडियो देखेंगे उसमें मैंने ये भी बता रखा है कि फिलोसफी क्या है और ये भी बता रखा है कि इमैनुअल कैंट ने उनको फिलोसफी को ऐसे क्यों डिस्क्राइब किया है। तीसरा question, the process of government is written by. देखिए प्रोसेस ऑफ गवर्नमेंट एक बुक है तो वो किसने लिखी है, तो ये आ गया तीसरे टाइप का क्वेश्चन जिसमें बुक्स एंड ऑथर से रिलेटेड है। देखिए कोई भी पर्सनालिटी होती है उस पे बेस्ड दो टाइप के क्वेश्चन आते हैं, एक वो पर्सनालिटी एंड उनकी आइडियोलॉजी और दूसरा वो पर्सनालिटी और उनका वर्क। तो आप हमेशा इन दो चीजों की जब भी आप कोई Political थिंकर पढ़े उसकी एक आराम से एक पेज बनाइए, उसमें उनके मेन मेन आइडियोलॉजी एक तरफ से लिखिए और एक तरफ से उनके काम लिखिए, और उनको किसी भी आप अपनी ट्रिक में या फिर कोई स्टोरी बना के उनको पॉलिटिशियन, आप उनको पॉलिटिशियन से कंपेयर कर सकते हैं, आप उनको फिल्म हीरो से कंपेयर कर सकते हैं, हीरोइन से, किसी से भी, कोई बॉलीवुड मूवी, हॉलीवुड मूवी, कुछ भी कंपेयर करके एक ट्रिक बनाइए एंड आपको पता है कि क्वेश्चन तो objective आना है, तो जब आएगा अगर आपकी ट्रिक बड़ी अच्छे से आपके दिमाग में फिट होगी तो आप बहुत जल्दी कोरिलेट उसको कर लेंगे। फिलहाल के लिए जो प्रोसेस ऑफ द गवर्नमेंट है इसके जो ऑथर है दैट इज आर्थर बेंटले। और मैंने जो चारों नाम दे रखे हैं ना, अगर आप वीडियो जाके देखेंगे तो वहां पे इन चारों ने क्या क्या बुक लिखी है वो भी है, और अगर आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करेंगे तो वहां पे इससे रिलेटेड नोट्स भी हैं। बट एक बार वीडियो जरूर देख लीजिएगा क्योंकि उसमें मैंने एक्सप्लेनेशन भी दे रखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की Political theory को हम science एज अ science क्यों क्रिटिसाइज करते हैं, कि हम क्यों नहीं मानते कि वो science है। देखिए पहला ऑप्शन कि कोई यूनिवर्सली रिकॉग्नाइज्ड प्रिंसिपल तो है नहीं, जैसे science के प्रिंसिपल होते हैं E equals to M C square, F equals to M A, ये सारे जो प्रिंसिपल्स होते हैं ये तो इसमें है नहीं। दूसरा no clear cause and effect relationship, जैसे science के केमिकल फॉर्मुलाज होते हैं कि अगर ए में बी वाला एसिड की अगर ए एक एसिड है बी बेस है तो मिक्स करोगे तो सॉल्ट बनेगा, ये कुछ एक कॉज इफेक्ट है ना, ये भी नहीं होता। तीसरा उसमें लेबोरेटरीज भी नहीं होती। तो इन तीनों पॉइंट्स पे ये क्रिटिसाइज हो सकता है। तो ये पहले क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया था वीडियो की शुरुआत में वैसा ही क्वेश्चन है जिसमें ऑल ऑफ द अबव के चांसेस ज्यादा हैं। Political जो theory है वो science नहीं है बट सोशल science है। Political theory को science माना जाता है क्यों? फर्स्ट कि उसमें रीजन और रैशनलिज्म है ऑब्वियसली यस। दूसरा उसमें ऑब्जेक्टिविटी है। अब कुछ लोग इस ऑप्शन में कंफ्यूज हो जाएंगे क्योंकि लगता है ना कि Political theory में सिर्फ सब्जेक्टिविटी है कि अब बहुत सारी डायमेंशन निकल सकती है सेम इम्पैक्ट की। But what about ideologies and all की एक पर्टिकुलर आइडियोलॉजी है वो किसी एक पर्टिकुलर प्रिंसिपल पे बिलीव करती है, दैट इज ऑब्जेक्टिविटी की। Objective क्वेश्चन क्या होते हैं, देखिए जिसको सब्जेक्टिव objective नहीं पता, objective क्वेश्चन क्या होते हैं, mcq की अगर कोई क्वेश्चन आ रहा है उसमें से हम एक चुन सकते हैं, अच्छा ये है। सब्जेक्टिव क्या होता है, क्वेश्चन दे दिया, अब आप लिखो भर के, अब आप लिखो जो मर्जी, मतलब उसकी काफी डायमेंशन हो सकती है, लेकिन ऑब्जेक्टिविटी में एक ही सही होता है। तो इसका आंसर है थ्री, दोनों ऊपर की स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, द मार्क्सिस्ट एक बुक थी, वो किसने लिखी थी? अब देखिए ये वही ऑथर एंड उनकी बुक वाला क्वेश्चन आ गया, तो इसका आंसर है सेकंड, सी राइट मिल्स ने लिखी थी 1962 में। और इसमें इन्होंने बताया भी था कि सिग्निफिकेंस क्या है Political theory का। तो दोस्तों अगर वीडियो देखोगे तो वो एक्सप्लेनेशन आपको मिल जाएगी। और ये फैक्चुअल क्वेश्चन मैंने इसलिए या इधर यहाँ पे कवर कर रखे हैं क्योंकि कुछ फैक्ट्स बहुत ही ज्यादा important होते हैं जो आपको याद रहने चाहिए। Next, what is the task before political theory? Political theory के सामने टास्क क्या है, क्या उसके चैनल मतलब क्या काम क्या है Political theory का अगर हम पढ़ रहे हैं तो। First to identify political variables की कौन कौन से वेरिएबल्स है पॉलिटिकली जो इम्पैक्ट करते हैं, राइट। सेकंड, एनालिसिस करना Political concepts की। थर्ड, मॉरल फिलोसफी। अब लोग कंफ्यूज हो जाएँगे, लेकिन अब देखो ये तीसरे टाइप का एक क्वेश्चन है, ऑल ऑफ द अबव, इसके चांसेस ज्यादा हैं, लेकिन क्यों? देखो अगर आप थर्ड स्टेटमेंट में कंफ्यूज भी हो तो पहले दो स्टेटमेंट आपको बिल्कुल सही लगेगी कि Political theory का ये काम है कि Political वेरिएबल को ढूंढना और फिर Political concepts को एनालाइज करना, क्लियर हो। तीसरा ऑप्शन ये तो नहीं है ना कि वन एंड टू, और चौथा ऑप्शन नोटा नहीं है, तो इसलिए आंसर इसका ऑल ऑफ द अबव होगा। मॉरल फिलोसफी कैसे है, मैंने बताया था आपको political theory as a history, तो वो रीजन है इसके पीछे। नेक्स्ट, इन सब में से कौन सा ऐसा आइडल है जो फ्रेंच रेवोल्यूशन से रिलेटेड नहीं है? तो फ्रेंच रेवोल्यूशन से रिलेटेड तीन आइडल्स है, लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी। जो जस्टिस है वो हमारा रशियन रेवोल्यूशन से एसोसिएटेड है। और ये बहुत इजी क्वेश्चन था, बट कवर इसलिए किया है क्योंकि बहुत कॉमन क्वेश्चन है तो आता है। Next question, modern political analysis, ये एक बुक है, किसने लिखी है ये? तो जो मॉडर्न Political एनालिसिस है वो लिखी है रॉबर्ट डाल ने। Last question of the day कि सिग्निफिकेंस क्या है Political theory का। अब देखिए ये जो सिग्निफिकेंस, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स वाले क्वेश्चन आते हैं, उसमें देख, उसमें थोड़ा ध्यान से पढ़ना होता है। जरूरी नहीं है कि ऑल ऑफ द अबव है, बट सिग्निफिकेंस अगर आप जनरली देखिए कि नॉर्मल सिचुएशन में आप इमेजिन कर सकते हैं, देखो हम Political समझ लो आप अगर कॉलेज में हो तो कुछ Political कैंपेन चल रहा है तो Political थ्योरीज आप कैसे लगाओगे। इट स्टडीज वैल्यू, वैल्यू को स्टडी करता है ना, राइट। दूसरा, डिटरमाइन करता है ह्यूमन का सोशल और Political बिहेवियर, बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि जब तक Political कोई theory नहीं देगा तब तक वो वैसे रिएक्ट नहीं करेंगे और उनके हिसाब से वो वैल्यूज नहीं आएगी। तीसरा, serious and difficult intellectual activity, yes it is. तो इसका आंसर है फोर, ऑल ऑफ द अबव। तो दोस्तों ये थे नेचर ऑफ Political theory से रिलेटेड important questions. नेक्स्ट वीडियो में हम इवोल्यूशन से रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि आप देख तो लेते हैं वीडियोस बट आप शेयर नहीं करते, और शेयर नहीं करोगे तो फिर व्यूज नहीं आते, व्यूज नहीं आते तो मेरा मोराल डाउन होता है। तो प्लीज आप शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। जितने लाइक्स एंड कमेंट होंगे उतना तो लोगों के पास पहुंचेगी ये वीडियो। तो मैं मैं इतना एफर्ट्स डाल रही हूँ तो आप भी उसको थोड़ा साथ दें उसमें। तो दोस्तों आपका कोई भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में लिखिए। आपने देखा भी होगा कि मैं कमेंट्स पे बहुत लंबे लंबे मेरे आंसर्स होते हैं, वो मैंने इसलिए लिखे हुए हैं कि अगर किसी का सेम डाउट हो तो वो वहाँ से भी क्लियर हो सके एंड जो किसी के डाउट से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन है, कोई भी नॉलेज है, वो सबके पास पहुंचे। इसलिए आप कोशिश कीजिएगा कि कोई भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में ही पूछे। वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। Thank you guys, have a nice day. I will meet you in the next video. तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।